हेलो दोस्तों, आप लोगों ने नेवले और सांप की लड़ाई कई बार देखी होगी जिसमें नेवला सांप को मारकर हमेशा खा जाता है। लेकिन क्या आप लोगों को यह पता है कि मोर जैसा साधारण और सुंदर दिखने वाला पक्षी भी सांप को खा जाता है? जी हां दोस्तों, मोर भी सांप से उतनी ही नफरत करता है जितनी नेवला करता है। जैसे ही मोर को सांप दिख जाता है तो वो उसे अपने आसपास बिल्कुल भी नहीं पसंद करता और उसके ऊपर हमला कर देता है और सांप को मारकर खा जाता है। लेकिन मोर सांप को खाता क्यों है और सांप को खाने के बाद मोर मरता क्यों नहीं या मोर के ऊपर सांप के जहर का असर क्यों नहीं होता? तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको पूरे विस्तार से समझाएंगे कि मोर सांप को क्यों खाता है और सांप को खाने के बाद मोर मरता क्यों नहीं। लेकिन उससे पहले आपको ये जो लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, इसको दबाकर इस घंटी को जरूर दबा लें ताकि आपको हमारे वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। मोर एक ऐसा पक्षी है जो सांप और छिपकलियों से घृणा करता है और उन्हें अपने आसपास नहीं देखना चाहता। इसलिए मोर सांप को देखते ही उनके ऊपर हमला बोल देता है और उनको मारकर खा जाता है। सांपों को खाने की इस क्रिया को विज्ञान की भाषा में ओफियोफेजी कहा जाता है और जो पक्षी या जानवर सांपों को खाते हैं उन्हें ओफियोफैगस कहा जाता है, जैसे चील, नेवला और मोर आदि। ये जानवर सांपों का शिकार करना पसंद करते हैं और उन्हें मारकर खा जाते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब मोर सांप पर हमला करता है तो क्या सांप मोर को डंक नहीं मारता या मोर को सांप के जहर का असर नहीं होता? तो दोस्तों, इसका सही जवाब ये है कि मोर एक ऐसा पक्षी नहीं है कि उसके ऊपर सांप के जहर का असर न होता हो। मोर के ऊपर सांप के जहर का असर पूरा होता है, लेकिन मोर सांप के ऊपर इस तरह से हमला करते हैं कि वो सांप के काटने से बच जाएं। मोर सांप की गर्दन को पकड़कर उनको दबोच लेते हैं और उनकी गर्दन को तोड़कर उनको मार देते हैं। अगर सांप हमला करने की कोशिश भी करते हैं तो मोर के खतरनाक और बड़े पंजे और उनके गहरे और मोटे पंख उनको सांप के काटने से बचा लेते हैं। मोर के पंजे, उसकी चोंच और पंख उनको हमेशा लड़ाई में सांप से जितवा लेते हैं। वैसे तो मोर घास, फूल, बीज और अनाज खाकर भी अपना पेट भर सकते हैं, लेकिन जब उनको ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन की आवश्यकता होती है तो वो सांप को मारकर खा जाते हैं।
अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब मोर सांप को खा जाता है तो वो मरता क्यों नहीं। देखिए दोस्तों, अगर सांप किसी को काट ले तो वो इंसान या जानवर मर सकता है, क्योंकि सांप अपना जहर उनके खून की नाड़ियों में इंजेक्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से जहर पूरे खून में फैल जाता है। सांप का काटना बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि जहर का इंजेक्शन भरकर लगाना, लेकिन सांप को निगलना बिल्कुल वैसा ही है जैसे कि जहर को पीना। तो जब मोर सांप को निगल जाता है तो मोर के शरीर में ऐसा पाचन तंत्र होता है जो सांप के जहर में मौजूद प्रोटीन और पेप्टाइड को आसानी से पचा लेता है और उसको अमीनो एसिड में तोड़ देता है, जिसकी वजह से अगर सांप में जहर भी होता है तो वो मोर के पेट में आसानी से पच जाता है। और मोर की आंत काफ़ी चिकनी, मोटी और गहरी भी होती है और उसमें कहीं पर भी कोई घाव नहीं होता, जिसकी वजह से सांप का जहर मोर के खून में नहीं मिल पाता। उससे पहले वो उसके पेट में पच जाता है और बचे हुए वेस्ट पदार्थ को मोर बाहर निकाल देता है। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि मोर पर सांप के जहर का असर क्यों नहीं होता। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। कृपया करके इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।